हाल ही में रोनाल्डो ने यूरो कप के दौरान जो प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रहा था उस वक्त उन्होंने coca cola की जो दो बॉटल सॉफ्ट ड्रिंक की पड़ी थी उसे साइड में रख दिया और पानी की बॉटल आगे रख के कहा एगवा, यानी कि आप पानी पीजिए और ये बेकार सी चीज़ों को छोड़ दीजिए। इसकी वजह से फोर बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ इस कंपनी को। Can you imagine this? और क्यों वो हेट करते हैं उसकी पांच वजह बताने वाली हूँ क्यों आपको, अगर आप उसके भाई बहन जितने भी सॉफ्ट ड्रिंक है अगर आप ले रहे हैं, क्यों आपको अभी इसी वक्त अपने आप के लिए और अपने परिवार के लिए, स्पेशली अपने बच्चों को वो नहीं देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए, उसकी वजह बताने वाली हूँ। But do you know that Ronaldo एक ऐसे इंसान है जो मुझे ऐसा लगता है हमारे रोल मॉडल होने चाहिए। रोल मॉडल का मतलब ऐसा है कि वो खुद ऐसा एग्जाम्पल के द्वारा लीड करते हैं, एक ऐसा एग्जाम्पल सेट करते हैं कि जो हम फॉलो करना पसंद करें। हम रोल मॉडल या स्टार उनको नहीं कहने चाहिए कि जो लोग you know पैसा अमेजिंग कमाते हैं और शायद सिर्फ ब्रांडिंग की वजह से, मार्केटिंग की वजह से वो पैसा क्योंकि उनको मिल रहा है इसीलिए कोई भी चीज़ का मार्केट कर रहे हैं। मे बी वो हो सकता है अल्कोहल का, सिगरेट का या वो पैकेट वाली चीज़ों का कि जो खाकर सिर्फ हमारा शरीर बीमारी पड़ने वाला है। बट मेरा मानना है कि ये सही में एक रोल मॉडल है कि जो ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी में कभी जंक फूड नहीं खाते, वो कभी भी कोल्ड ड्रिंक नहीं लेते, वो अपने बच्चे को भी डांटते हैं। You know, बहुत सारी लाइव इवेंट में वो बताते हैं कि मेरा बच्चा जब भी कोल्ड ड्रिंक या ऐसी चीज़ें लेता है तो मैं बहुत ही ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता हूँ, doesn't like it at all. And do you know Instagram पर उनके 300 मिलियन फॉलोअर्स है। He is the only player in the world, only sportsman in the world कि इतने सारा फॉलोइंग उन्होंने क्रिएट किया हुआ है, बिकॉज 36 ईयर ओल्ड है वो। बट आपको पता है जो बहुत सारे एक्सपर्ट इकट्ठा हुए थे उनके बॉडी के ऊपर एनालिसिस किया कि इतना अमेजिंग बॉडी, इतना अमेजिंग मसल मास और बॉडी में फैट नहीं है, हाउ इज दैट पॉसिबल? उनकी वैसे उम्र 36 है, बट साइंस के हिसाब से जब एनालिसिस किया गया पता चला वो सिर्फ 20 साल के हैं। उनका बॉडी ऐसे फंक्शन करता है मानो वो 20 साल के ही हो। उनके आसपास कोई फ्रेंड जो है ना बेचारे पार्टी करने नहीं आते क्योंकि वो अल्कोहल ही नहीं लेते हैं। Can you believe this? Yes. और इसीलिए क्यों आपको coke नहीं पीना चाहिए, मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल के साथ बताने वाली हूँ। सी, ये जो भाई बहन है ना, ऐसे जो भी आपके घर में ऑरेंज कलर का या you know, uh, ये वाला कलर है या ट्रांसपेरेंट कलर है, ये जो भी आप सॉफ्ट ड्रिंक या कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, नंबर वन रीज़न जब आप लेंगे आपका बेली फैट बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? बिकॉज आप जब उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू देखेंगे ना, आपको पता चलेगा ये है 250 ml, 250 ml के अंदर 110 कैलोरीज है, ऐसा उसके न्यूट्रिशनल जो लेबल है उसके ऊपर लिखा हुआ जाता है। 110 कैलोरीज इज टू मच और वो एम्प्टी कैलोरीज है, यानी जीरो न्यूट्रिशन। और इतनी सारी कैलोरी जब आप बॉडी में डाल देते हैं क्या होगा, फैट के माफिक वो जमा हो जाता है आपके पेट में, आपके मे बी हिप्स में, आपके थाइज में। So that is number one, belly fat बढ़ने वाला है और वो भी कोई न्यूट्रिशन नहीं मिलने वाला है। Number two that is going to happen is it is full of sugar.
क्यों शुगर है? क्योंकि आप जब इसे टेस्ट करते हैं, भले ही वो कहे कि ये ज़ीरो coke है, इसके अंदर कोई शुगर नहीं है, बट उसके अंदर आर्टिफिशियल स्वीटनर डाला जाता है, एस्पर्टेम डाला जाता है, which is cancer causing, carcinogenic है वो, और साथ में वो एडिक्टिव है, क्योंकि जब आप एक बार ले लेते हैं ना, फिर नेचुरल स्वीटनेस जो रहती है उसका टेस्ट आपका टंग भूल जाता है, he doesn't like it. So ये जो शुगर है ना, आपको पता है कितना डाला जाता है? This is 250 ml। इसके अंदर जो शुगर डाला जाता है इन 100 ml it is 11 ग्राम। 100 ml में 11 ग्राम यानी 250 ml में कितना होगा? करीबन 25-26 gram. Can you believe this? यानी कि कितना चम्मच हुआ पता है? एक एवरेज चम्मच टीस्पून जो है वो 4 टू 5 ग्राम जितना होता है, तो ये हुआ 6 चम्मच जितना sugar, 6 to 7 spoons of sugar. और वो भी अगर आप 250 ml की बात करते हैं, एक छोटा बच्चा जो है ना 500 ml तो ऐसे ही पी जाता है आराम से। और अगर आप एडवांस you know लोगों की, may be upper middle class लोगों की बात करें, हर रोज़ एक coke लेते हैं खाने में because they can afford it, right? But we can afford it does not mean that we have to lose our health just in order to be cool. तो ये जो है शुगर से भरा हुआ है। अगर आप 500 ml लेते हैं, आप इमेजिन तो करें 40 ग्राम जितना शुगर आप अपने बॉडी में मिनिमम डाल देते हैं। एक दिन में आप 3-4 चम्मच से ज़्यादा भी ले तो भी आपका शरीर जो है वो डिसीज के और चले जाने वाला है। So you have to stop drinking this. Third reason, and that is the most powerful reason, and that is हमारा बॉडी जब जन्म लेता है तो स्लाइटली अल्कलाइन होता है। अब अल्कलाइन का मतलब क्या है? Let me explain this. I have a chart. So ये चार्ट जो है वो है पीएच स्केल। पीएच यानी potential of hydrogen. Potential of hydrogen आपको बताता है कि कोई चीज़ जो आप पी रहे हैं, खा रहे हैं, क्या वो अल्कलाइन है, क्या वो एसिडिक है। अगर हम हेल्दी रहना चाहते हैं, अल्कलाइन चीज़ें खानी चाहिए। जितनी एसिडिक चीज़ें खाएंगे उतनी बीमारियां और बुढ़ापा जल्दी आने वाला है। अब ये जो एसिड की साइड आपको दिखा रहा है ना, वो कलर दिख रहा है। जब आप कोई भी लिक्विड में स्पेसिफिक लिटमस पेपर या पीएच के ड्रॉप आते हैं, वो जब डालते हैं और जब उसका कलर इस साइड चले जाता है, येलोइश और रेडिश, इसका मतलब वो चीज़ आपको बिल्कुल नहीं पीनी चाहिए, वो बहुत ही बेकार सी चीज़ है। Okay, so let us see कि ये जो you know red या येलो कलर है या even green colour which is neutral, इसमें से कोई कलर आ रहा है coke का या soft drink, cold drink जो भी है उसका। Let let us see that. और उसके लिए मेरे पास यहाँ पर है, you can see here, you know camera अगर हम घुमा सके, and that is soft drink. तो ये जो है मैंने एक ट्रांसपेरेंट कलर का लिया है ताकि हम जब ड्रॉप डालें तो उसका हमें कलर दिख सके। सो you can consider कि जब आप coke वगैरह भी लेते हैं तो उसका भी पीएच सिमिलर लेवल पर ही आएगा। अब ये है मेरे पास एक पीएच टेस्टर। अब ये जो पीएच टेस्टर है ना, वो आपको बताएगा कि ये चीज़ कितनी एसिडिक है या अल्कलाइन है। Now see here again, ये जो आपको कलर दिखाया है उससे पता चलेगा कि 7 से ऊपर है तो अल्कलाइन है, 7 से नीचे है तो एसिडिक है। अब पहले देखते हैं ये एसिडिक है या नहीं है। So I am putting some drops here ताकि हमें एग्जैक्ट पता चले कि ये चीज़ कितनी हेल्दी है। Let me stir it. Wow, and look at this. Can you believe this? ये जो पीएच टेस्टर है उसमें देखिए ज़रा कौन सा कलर आ रहा है, रेड कलर। इसका मतलब इसका पीएच है ना अप्रॉक्सीमेटली थ्री के आसपास रहता है, थ्री पीएच। और वो भी आप 250 या 500 ml जब ले लेते हैं, ज़रा सोचे तो सही, पेट में जब इसे हम डालते हैं, बेचारा आपका पेट, बेचारा आपका पूरा जीआई ट्रैक्ट कितना परेशान हो जाता है। This is not meant for our body guys, so make sure कि इसे आप ख़त्म कर दे, ले ही नहीं। घर में अगर है तो उसे डस्टबिन में फेंक दीजिए, टॉयलेट क्लीनर का काम बहुत अच्छे से करता है। So this was third reason why you must stop drinking cold drinks और soft drinks. Number four reason कि क्यों आपको ये सारी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए, एंड that is इसके अंदर कैफीन भर भर के होता है। उसके लेबल के ऊपर लिखा हुआ होता है कंटेन्स कैफीन, इसीलिए आपको किक मिलती है। ये जो फीलिंग आता है ना कि हाँ मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, that feeling is because of caffeine and sugar both. तो क्या हुआ, जब कैफीन लेंगे आपके बॉडी में डिहाइड्रेशन होगा। डिहाइड्रेशन होने की वजह से आप रेगुलर पानी भी कम पियेंगे, और ये है ना आपके मसल, आपके, आपका जो मिनरल और विटामिन है मानो वो लीच आउट कर लेता है। It's not going to help at all. So dehydrated body बन जाता है। और चौ-, और पांचवा जो आखिरी रीज़न है why you should not have cold drinks और soft drinks is because osteoporosis, bones के प्रॉब्लम, हड्डियों के प्रॉब्लम, जॉइंट्स के इश्यूज इसकी वजह से बढ़ जाते हैं। क्योंकि जब आप ये पियेंगे ना, कैल्शियम एब्जॉर्प्शन आपका बहुत ज़्यादा पुअर हो जाएगा, आपका बॉडी भूल ही जाएगा कैल्शियम को कैसे एब्जॉर्ब करना। सो मेक श्योर कि ये पांच वजह ऐसी है, कौन कौन सी मैं फिर से बता देती हूँ। Number one, it contains a lot of empty calories, तो आपका बेली फैट बढ़ेगा। दूसरा, शुगर से भरी हुई चीज़ है और वो भी आर्टिफिशियल स्वीटनर है जो एडिक्टिव है। तीसरा, ये जो चीज़ है उसके अंदर super acidic you know content है, इसीलिए बॉडी सुपर एसिडिक बन जाता है। पीएच थ्री लेवल का पीएच है। और जो चौथा है वो है इट कंटेन्स कैफीन, सो आपका बॉडी डिहाइड्रेटेड हो जाता है। And even sympathetic nervous system आपका बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है, which is a fight and flight response. And number five is your body gets you know a lot of knee issues और जॉइंट इश्यूज। अब कमिट मुझे कीजिए इस वीडियो में, नीचे लिखिए that I commit that I am not going to have it, I am not going to give it to my kids, क्योंकि रोनाल्डो ने अगर इतना बड़ा स्टेप लिया है, सामने से पैसे मिल रहा था तो भी उन्होंने साइड में रख दिया है। Let us take a pledge कि हम आज से ये ये बेकार सी चीज़ें नहीं लेने वाले हैं। और साथ में मैं आपको ज़रूर याद करवा दूँ, अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं ना, कभी भी इसके बारे में सोचिएगा ही नहीं। अगर आपको कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, कभी भी ये बेकार सी चीज़ों को ना पीजिए। और कल मेरा प्रोग्राम अटेंड कीजिए। मैंने नया एक weight loss made easy webinar बनाया है। इट इज़ अ वर्कशॉप, तीन घंटे का वर्कशॉप है, चार से सात संडे को है, ट्वेंटियथ ऑफ जून को है और ये तीन घंटे के अंदर मैं बताने वाली हूँ इतने सारे मिथ जो आप अभी फॉलो कर रहे हैं, शायद आप बिलीव कर रहे हैं और उसकी वजह से गलत डाइट, गलत एक्सरसाइज, गलत लाइफस्टाइल फॉलो कर रहे हैं, ये सोच के कि हाँ मेरा वज़न कम हो जाएगा। No, I am going to give you a sustainable and long term idea और अ स्ट्रेटजी कि कैसे आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं, बीमारी को दूर कर सकते हैं। कैसे रजिस्टर करना, मैंने यहाँ पर लिंक शेयर किया है, you can go to that link and you can register. वैसे इसकी वैल्यू जो है 2100 है ये वर्कशॉप की वैल्यू, बट मैं आपको दे रही हूँ 199 रुपीज़ में। वैसे ज़्यादा डिटेल्स आप ज़रूर लिंक पर जाइए और बुक करवाइए। Easy weight loss dot fit Bharat mission dot com ये लिंक है, ऊपर डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, नीचे कमेंट में भी मिलेगा। एंड आज से मेहरबानी करके ये पॉइजनस चीज़ें प्लीज़ अपने बच्चों को और अपने आप को मत दीजिए, बीमार कर देगा और कब हमें बूढ़ा कर देगा और you know लाचार कर देगा, मेंटली इमोशनली सिक कर देगा। We do not know about it. Make sure that you share this video. I see you soon.